हेलो फ्रेंड्स, अगर आपका मन कुछ चटपटा और हेल्दी खाने का कर रहा हो तो आप इस recipe को बना सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और घर के कुछ सामान से ही एकदम इजी से बन जाता है और टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। हेलो दोस्तों, मैं हूँ सीमा, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। Recipe पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस recipe को आज हम गेहूं के आटे से बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है, उसे हम एक थाली में डाल देंगे और इस आटे में हम डालेंगे कुछ सब्जियां। तो बारीक कटी हुई दो से तीन हरी मिर्च डाल दी हैं, एक प्याज बारीक कटा हुआ, थोड़ी सी पत्ता गोभी, आप यहाँ पे फूल गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, और साथ में डाल देंगे एक टमाटर बारीक कटा हुआ। अब मैंने यहाँ पे लिए है फ्रोजन कॉर्न, तो हम यहाँ पे इनको पीस कर डालेंगे। इनको एकदम बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। इसको भी हम इन सारी सब्जियों में मिला देंगे। अब डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे। इन सारी सब्जियों को हम आटे में अच्छे से मिला देंगे। अगर आप लहसुन और अदरक खाते हो तो वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद अब डालेंगे एक चम्मच तेल। तो यहाँ पे तेल हमें ज़्यादा नहीं डालना है। तेल को भी आटे में अच्छे से मिला देंगे। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। पानी डालकर एक बार फिर से इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। शुरू में पानी को हम थोड़ा ही डालेंगे, ज़रूरत होगी डालते जाएंगे और एक अच्छा सा डो बना के तैयार कर लेंगे। अब हाथों को साफ करके तेल लगाकर हाथों को चिकना कर ले। छोटी लोई लेंगे और इसे इस तरह से दबाकर जैसे हम सांभर वड़ा बनाते हैं उस तरह से होल कर देंगे दोनों साइड। इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ही सिंपल हैं और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं ये। इसी तरह से सारा नाश्ता बन के तैयार है। अब चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। तो आज हम यहाँ पे डीप फ्राई नहीं, शैलो फ्राई करेंगे। उसके लिए मैंने तवे के अंदर तेल डाला है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो इस नाश्ते को हम कर देंगे फ्राई। ज़्यादा एक साथ नहीं डालना है और तवे के अंदर रखते ही एकदम से नहीं पलटाना है इन्हें, जब तक ये एक साइड से अच्छे से सीख नहीं जाते। अब हम एक फोक की सहायता से इन्हें पलटा देंगे। गैस को फ्लेम को हमें यहाँ पे मीडियम ही रखना है कि ये ऊपर से और अंदर से अच्छे से पक जाए। दूसरी साइड से भी हम अच्छे से इन्हें सीखने देंगे और फिर इन्हें उलटते पुलटते हुए दो से तीन मिनट तक अच्छे से सीखने देंगे, जब तक कि इनका कलर चेंज नहीं हो जाता और ये ऊपर से अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाते। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये नाश्ता पूरा सब्जियों से भरा हुआ है और दिखने में कितना प्यारा लग रहा है। ये नाश्ता बन के तैयार है। इन्हें निकाल लेंगे हम प्लेट के अंदर और बाकी का नाश्ता भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार और साथ में बहुत ही चटपटा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही इजी recipe है, इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करना और recipe पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।